नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Patel, director of Softamo education services private limited, फिर से आपका एक बार स्वागत करता हूँ Softamo की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। हर बार की तरह इस बार भी कुछ अलग विषय के साथ हम लोग आपके सामने उपस्थित हो रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो रशिया की टॉप यूनिवर्सिटी के बारे में है, लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने अगर ये चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। तो रशिया की टॉप यूनिवर्सिटी के बारे में जानने से पहले अपने को जानना ज़रूरी है कि रशिया और इंडिया का रिलेशन क्या है। पिछले करीबन सेवेंटी, मोर देन सेवेंटी ईयर्स से हम लोग जानते हैं अच्छी तरह कि रशिया का और इंडिया का बहुत ही अच्छा सा रिलेशन रहा है। एक दूसरे से ऑलवेज सपोर्ट मिला है दोनों कंट्रीज़ को। आपको बता दूं कि इंडिया जब आज़ाद हुआ उससे पहले से इंडिया का रिलेशन रशिया के साथ, जो इंडिया के अंदर जब आज़ाद के बाद सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट थी नए उद्योग वहाँ पे एस्टेब्लिश करना, तो जो सबसे पहले सोलह जितने जो उद्योग यहाँ पे एस्टेब्लिश हुए थे उसके अंदर करीबन आठ के अंदर रशिया की साझेदारी थी। और आपको जान के आश्चर्य होगा कि जो मुंबई के अंदर आईआईटी जो है उसकी स्थापना के अंदर भी रशिया का इन्वॉल्वमेंट है। उसके अलावा दोनों देशों के बा, बात, बारे में अगर बात करेंगे आप तो परमाणु ऊर्जा के अंदर भी काफ़ी अच्छा सहयोग रहा है दोनों कंट्रीज़ का। अगर कल्चर के बारे में बात की जाए तो गुजराती जो बिजनेसमैन है उनका अस्त्राखान के अंदर जाके बसना और कोलकाता के अंदर रूसी रंगमंच का स्थापन होना, यही चीज़ को प्रमाणित करता है कि दोनों कितने करीब हैं। एवन आपको जान के खुशी होगी कि भारत का जो महाभारत जो काव्य है, महाकाव्य बोलते हैं हम लोग महाभारत को, उसका भी रूसू में रूसी लैंग्वेज के अंदर अनुवाद किया गया है। और रूस की कई पीढ़ियाँ भारतीय फिल्मों को देख के बड़ी हुई है। बॉलीवुड का बहुत क्रेज रहा है रूस के अंदर। अगर योग की हम लोग बात करेंगे तो करीबन उन्नीस सौ अस्सी के बाद योग वहाँ पे दिन प्रतिदिन फेमस होता जा रहा है। रूस की जो प्रमुख विश्वविद्यालय है वहाँ पे वहाँ पे भी हिंदी का भी कोचिंग प्रोवाइड किया जाता है, एवं हिंदी के अलावा भी जो दूसरी इंडिया की नेटिव लैंग्वेज है वो भी पढ़ाई जाती है। अगर इंडिया के अंदर किसी छोटे बच्चे से भी पूछा जाए कि इंडिया का सबसे बेस्ट दोस्त कौन सा है, तो वहाँ पे ऑलवेज एक ही आंसर होता है रशिया के बारे में। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए रशिया एक बढ़िया ऑप्शन हो सकता है इंडियन स्टूडेंट के लिए अगर मेडिकल की पढ़ाई चाहता है तो। अगर रशियन एजुकेशन सिस्टम की यानी कि Medical Education System की बात करेंगे तो रशिया के अंदर जो कोर्स ड्यूरेशन रहता है एमबीबीएस का वो छः साल का रहता है। छः साल के अंदर तीन साल आपका रहता है वो प्री क्लिनिकल रहता है और तीन साल का जो ड्यूरेशन रहता है वो क्लिनिकल रहता है।
हालांकि हर एक यूनिवर्सिटी के अंदर totally six years English medium available नहीं है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ की बात करेंगे तो वहाँ पे कम्प्लीटली रशियन में पढ़ाई होती है। कम्प्लीटली रशियन में क्या होता है कि पहला एक साल जो रहता है वहाँ पे प्रिपरेटरी कोर्स आपको लेना पड़ता है और after completion of the preparatory course आप वहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं आपका रशियन मीडियम MBBS. हालांकि वो रेप्यूटेड यूनिवर्सिटी है, लेकिन वो काफ़ी डिफिकल्ट पाथ हो जाएगा आपके लिए। दूसरी यूनिवर्सिटीज़ होती है बाइलिंगुअल यूनिवर्सिटी, जिसके अंदर तीन साल तक आपको या दो साल तक इंग्लिश में पढ़ाया जाता है या फिर एक साल तक इंग्लिश में पढ़ाया जाता है। बाकी का जो भी ड्यूरेशन है वो आपको रशियन में पढ़ाई की जाती है। और अगर थर्ड जो ऑप्शन है वो जो रिलायबल ऑप्शन बोल सकते हैं वो है प्योरली इंग्लिश मीडियम, छः के छः साल वहाँ पे इंग्लिश में पढ़ाया जाता है। तो ये सिलेक्शन करने के लिए सबसे पहला तो उसकी एजुकेशन सिस्टम को समझना ज़रूरी है। रशिया के अंदर टोटल चार टाइप की यूनिवर्सिटीज़ है। एक है जो है फेडरल यूनिवर्सिटी, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आती है। और जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट में बोलता हूँ तो जैसे अपनी एम्स के बारे में हम बात करेंगे जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आती है, तो it's similar to the AIIMS. दूसरी जो यूनिवर्सिटीज़ है वो है रिसर्च यूनिवर्सिटी, जो कि ज़्यादातर रिसर्च बेस्ड एक्टिविटी में इन्वॉल्व होती है और वहाँ पे भी सेंट्रल गवर्नमेंट का होल्ड होता है। थर्ड पे जो आती है, थर्ड के ऊपर अगर बात करेंगे तो आती है स्टेट यूनिवर्सिटी। स्टेट यूनिवर्सिटी में आपको मिक्सअप देखने को मिलेगा, कहीं पे इंग्लिश होगा, कहीं पे बाइलिंगुअल होगा, कहीं पे रशियन भी हो सकता है। और कई यूनिवर्सिटीज़ में इंग्लिश और बाइलिंगुअल दोनों ऑप्शन अवेलेबल होता है। दोनों का फीस स्टैंडर्ड अलग रहता है, तो वो सिलेक्शन करने से पहले ध्यान में रखना ज़रूरी है, क्योंकि एक बार एक कैटेगरी में आपका एडमिशन हो जाता है वो आप चेंज नहीं कर सकते हो। और फोर्थ पे जो आता है वो है एकेडमी। एकेडमी ज़्यादातर जो रहती है वो रशियन में ही पढ़ाई करवाती है वहाँ पे। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी ज़रूरी है। अगर टॉप फाइव यूनिवर्सिटीज़ की मैं बात करूंगा आज जो कि इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करवाती है, अगर नंबर वन पे हम लोग बात करेंगे तो है कज़ान फेडरल मेडिकल यूनिवर्सिटी, जो कि एस्टेब्लिशमेंट उसका है 1804 में हुआ था, लेकिन इंग्लिश मीडियम कोर्स जो है वहाँ पे 2013 से शुरू हुआ था। कज़ान फेडरल मेडिकल यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो पूरे कंट्री में फोर्थ रैंक पे आता है, वर्ल्ड रैंक के अंदर 454 रैंक है। क्यू एस स्टार रैंकिंग उसका जो है वो फोर स्टार रैंकिंग है। एक्रेडिटेशन की अगर बात करेंगे तो M C I, W H O और ई सी एफ एम जी हर एक टाइप का एक्रेडिटेशन अवेलेबल है। और अगर बजट वाइज बात करेंगे तो करीबन थर्टी लाख के आसपास आपका कोर्स वहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। तो एक अच्छा ऑप्शन आप बोल सकते हो। सेकंड पे अगर हम लोग बात करेंगे तो the first Moscow state medical university आती है, मॉस्को स्टेट Medical यूनिवर्सिटी की अगर बात करेंगे तो एस्टेब्लिशमेंट उसका सत्रह सौ अट्ठावन में हुआ था, लेकिन उस टाइम पे जो उसका नाम था वो था इंपीरियल मॉस्को यूनिवर्सिटी। सत्रह सौ अट्ठावन से लेके 1930 तक ये नाम से यूनिवर्सिटी एस्टेब्लिश थी। 1930 के बाद उसका नाम चेंज हुआ था, जिसका नाम था फर्स्ट मॉस्को मेडिकल इंस्टीट्यूट, जो कि 1955 तक रहा था। 1955 के बाद यूनिवर्सिटी जानी जाती थी मॉस्को मेडिकल इंस्टीट्यूट के नाम से, जो कि 1990 तक वो नाम से चल रही थी और 90 के बाद I am Sichuan Sechenov Moscow medical academy के नाम से एस्टेब्लिश हुआ था और 2010 तक वो नाम से चली थी और अभी जो नाम से जानी जाती है वो है first Moscow state medical university के नाम से। कुछ दिनों पहले अगर आपने न्यूज़ भी देखा होगा कि रशिया के अंदर I am Sechenov university ने कोरोना की वैक्सीन का इन्वेंशन किया हुआ है। तो ये वही यूनिवर्सिटी है। यूनिवर्सिटी की अगर रैंकिंग की हम लोग बात करेंगे तो करीबन सेकंड रैंक आता है कंट्री के अंदर और 116 रैंक आता है उसका पूरे वर्ल्ड के अंदर, और मॉस्को में आया हुआ यूनिवर्सिटी है। बजट वाइज बात करेंगे तो करीबन 10 से ग्यारह हज़ार डॉलर के आसपास की फीस है ईयरली, तो ऑलमोस्ट डबल एक्सपेंस हो जाएगा आपका compare to the Kazan federal university. लेकिन ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आपको बजट का कोई इश्यू नहीं है तो। थर्ड रैंक पे अगर आप बात करेंगे तो आती है Crimea federal university. Crimea federal university उन स्टूडेंट के लिए अच्छा ऑप्शन है जो लो बजट ऑप्शन एक्सेप्ट करना चाहते हैं। क्रीमिया फेडरल यूनिवर्सिटी का जो अगर बात करेंगे तो पहले क्रीमिया जो थी वो थी यूक्रेन के अंदर, 1918 में उसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, लेकिन 2014 में जो वॉर हुआ रशिया और यूक्रेन का, उसके बाद क्रीमिया जो है वो टोटली रशिया के अंदर शामिल हो गया और 2014 के बाद क्रीमिया स्टेट Medical यूनिवर्सिटी जो पहले थी उसको फेडरल के साथ ज्वाइन कर दिया गया। सिम्फेरोपोल जो सिटी है उसके वहाँ पे आया हुआ है यूनिवर्सिटी, और ये यूनिवर्सिटी का अगर कंट्री रैंक की बात करेंगे तो करीबन तेरह रैंक है और करीबन तीन हज़ार चार सौ पैंसठ उसका वर्ल्ड रैंक है। और बजट वाइज अगर बात करेंगे तो करीबन बीस लाख के अंदर पूरा एमबीबीएस आपका वहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, जिसमें tuition fees, food, everything include. तो एक अच्छा ऑप्शन आप सोच सकते हैं। फोर्थ पे अगर आप बात करेंगे तो far eastern federal medical university जो कि 2013 में एस्टेब्लिश हुआ था। Far eastern federal medical university की बात करेंगे तो ऑलमोस्ट जो कजान का बजट है उससे थोड़ा लो बजट हो जाता है, लेकिन लिविंग एक्सपेंस वहाँ पे ज़्यादा है। उसका अगर कंट्री रैंक की बात करेंगे तो 27 कंट्री रैंक है और करीबन 1632 है उसका वर्ल्ड रैंक है। व्लादिवोस्तिक सिटी है जो चाइना बॉर्डर पे आया हुआ है, वहाँ पे आया हुआ है। लेकिन ये यूनिवर्सिटी का एक सिम एक छोटा सा ड्रॉबैक वो भी है कि इसका डिस्टेंस ऑफ ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा है। मॉस्को से करीबन 9000 किलोमीटर दूर आया हुआ है सिटी। तो अगर आपको इंडिया से जाना होगा तो डायरेक्ट फ्लाइट हाल की डेट में अवेलेबल नहीं है। आपको दिल्ली से मॉस्को और मॉस्को से व्लादिवोस्तिक जाना रहेगा, जो कि करीबन ऑलमोस्ट डबल ट्रैवलिंग हो जाएगा आपके लिए। और अगर फिफ्थ पे बात करेंगे तो पीपल फ्रेंडशिप यूनिवर्सिटी जो कि एस्टेब्लिश हुई थी 1960 के अंदर।
लेकिन मॉस्को सिटी में आया हुआ है तो बट नेचुरल है, वहाँ पे फीस स्ट्रक्चर भी उसका एक्सपेंसिव है, लेकिन ये ऑप्शन अच्छा आप बोल सकते हो। पीपल फ्रेंडशिप का अगर वर्ल्ड रैंक का आप बात करेंगे तो करीबन 12 रैंक है और उस कंट्री रैंक है और 945 उसका वर्ल्ड रैंक है। मॉस्को सिटी में आया हुआ है और उसके फीस की अगर बात करेंगे तो करीबन साढ़े दस हज़ार डॉलर के आसपास का उसका फीस है ईयरली, यानी कि कजान फेडरल से ऑलमोस्ट डबल हो जाता है। तो ये पांच जो यूनिवर्सिटी है प्योरली इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई प्रोवाइड करती है और रशिया की टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी में भी आती है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो इसके अलावा भी काफ़ी सारी दूसरी यूनिवर्सिटीज़ है जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों ये बात हो गई आपकी एमबीबीएस कौन सी यूनिवर्सिटी आपको चूज़ करनी चाहिए उसके बारे में। डिग्री जो प्रोवाइड होती है रशिया के अंदर after completion of the MBBS वो होती है एमडी फिजिशियन के नाम से। तो कई बार पेरेंट्स मिसगाइड हो जाते हैं कि MD that means India का इक्विवेलेंट टू इंडिया एमडी और व्हाट, तो ये चीज़ें गलत है। एमडी वहाँ का जो है एमडी फिजिशियन वो इक्विवेलेंट टू इंडियन एमबीबीएस है। तो एमबीबीएस करने के बाद आपको इंडिया आके एफएमजी का या तो फिर नीट एग्जिट का एग्जाम क्वालिफाइड करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको यहाँ पे पीजी में एडमिशन मिलेगा। दूसरा जो सबसे बड़ा एक चीज़ ध्यान में रखने का ज़रूरत है, आप अगर इंडियन एम्बेसी की वेबसाइट पे भी जाएंगे, यहाँ पे हम लोग दिखा रहे हैं आपको वो चीज़, तो वहाँ पे फॉल्स इन्फॉर्मेशन नोटिस रखा हुआ है इंडियन एम्बेसी ने कि कुछ कंसल्टेंट लोग आपको यहाँ से यूनिवर्सिटी के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं और वहाँ पे जाके आप मिसगाइड हो जाते हैं और बाइलिंगुअल यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना पड़ता है या रशियन में लेना पड़ता है, जो कि आपको ध्यान से और रिसर्च करके डिसीजन लेना चाहिए। ये मेरा आपको एडवाइस। किसी एक पर्सन की बात पर ट्रस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, खुद से रिसर्च कीजिए, खुद से चेक कीजिए, उसके बाद डिसीजन लीजिए, क्योंकि ये आपके पूरे करियर के सवाल है। तो दोस्तों आज का वीडियो आई थिंक आपको पसंद आया होगा। आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, आप नीचे गए नंबर के ऊपर कॉल कर सकते हैं, एज वेल एज हमको मेल भी कर सकते हैं और हमारे ये वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो आप लाइक भी कर सकते हैं और दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। दूसरे वीडियो के साथ हम लोग उपस्थित होंगे जल्दी ही, जिसके अंदर और भी यूनिवर्सिटी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर।